आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
How does oxygen produced during photosynthesis enters the atmosphere? पूछा गया है कि ऑक्सीजन जो कि प्रोड्यूस होता है photosynthesis में वो किस तरीके से atmosphere में एंटर करते हैं। तो बेसिकली हम कह सकते हैं कि जो ऑक्सीजन प्रोड्यूस होता है बाय द photosynthesis प्रोसेस, उसमें पहले रॉ मटेरियल CO2 और H2O को in the presence of sunlight और ग्रीन कलर पिगमेंट क्लोरोफिल के प्रेजेंस में चेंज किया जाता है और बनाया जाता है यहाँ पे C six H twelve O six जो कि शुगर होता है, और साथ में हम कह सकते हैं कि ऑक्सीजन मॉलिक्यूल जो है वो निकल के बाहर आता है। और ये जो ऑक्सीजन मॉलिक्यूल यहाँ से निकलता है और हम कह सकते हैं कि इसका रिलीज जो है वो एक ऑक्सीडाइजेशन प्रोसेस होता है, जहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स जो है वो लूज होते हैं, जिससे कि O2 जो है वो प्रोड्यूस होता है। और ये O2 जो है वो क्या होता है कि बाहर निकलता है आउट ऑफ द प्रोसेस, या फिर हम कह सकते हैं कि आउट ऑफ द लीव्स, जहाँ पे छोटे-छोटे पोर्स जो है पाए जाते हैं। यानी लीव्स में जो पोर्स पाए जाते हैं उनको स्टोमाटा के नाम से जाने जाते हैं। और ये टाइनी पोर्स जो कि लीव्स को यहाँ पे लाइन अप करते हैं, यही वो एरिया होता है या फिर यही वो दरवाजा होता है जहाँ से ऑक्सीजन जो है वो बाहर आ पाते हैं इन द एयर। और एयर या फिर atmosphere में उसी टाइम पे क्या होता है कि ऑक्सीजन का टेंडेंसी जो है वो हाई पाया जाता है। तो यही हो जाता है प्रोसेस। जहाँ पे अगर हम लोग थोड़ा और डिटेल्स में बात करें तो ऑक्सीडाइजेशन और रिडॉक्स या फिर रिडक्शन, यानी जिसको कि हम लोग रेडॉक्स रिएक्शन कहते हैं, ये टेक प्लेस करता है जहाँ पे या फिर जिसकी वजह से H2 जो है वो रिड्यूस होके यहाँ पे O2 बनाते हैं। और यही O2 जो है वो यहाँ पे लीव्स के थ्रू, स्टोमाटा के थ्रू बाहर atmosphere में पाया जाता है। तो यही हो जाता है करेक्ट आंसर, जिसको कि हम नोट कर लेंगे।
Class:CLASS 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।